गाजीपुर से किरन नाई वरिष्ट पत्रकार की रिपोर्ट पुलिस मुत्गेर में इनामिया वांचित अपराधी हुआ गिरफतार लूट के 30,000 रुपे वरसल है बाइक बरामत खबर गाजीपुर जिले से है जहां पर पुलिस ने बिर्नो सीएसी की लूट धटना में 25,000 रुपे के इनामिया वांचित शातिर अपराधी अभिशेक उर्ट बंटी को उसकी सहयोगी सीताराम के साथ पुलिस मुत्गेर में लूट के माल के साथ गिरफतार कर लिया पुलिस द्वारा चेकिंग के बिछाए गए जाल में सुमवार 8 नवंबर की रात करीब 10 बचकर 20 मिनट पर रातरी सूचना मिली की रेवतिपुर क्षेत्र अंतरगत रेवतिपुर मोल के पास थानाध्यक्ष रेवतिपुर वस्वार टीम के द्वारा सेयुक्त रूप से ब बदमाशों का पीछा किया गया थानाध्यक्ष गहमर द्वारा कंट्रोल रूंग की उक्त सूचना पर रेवतिपुर की तरफ बढ़ते हुए बदमाशों की घेराबंदी का प्रयास किया गया और सुवल गहमर रोड पर नवली गाउंव में उक बदमाशों को स्वाट भूली लगी और वह घायल होकर गिर गया तथा दूसरे बदमाश सिताराम पुत्र स्वर्गिये रामरिक्ष राम निवासी ग्राम सहावल पूर अलदेमू सरौधा थाना चिरया को जनपद मौं को भागते समय पकर लिया गया घायल बदमाश अभिशेक उर्फ बंटी को सी अस्पताल में भर्ती कराया गया है अन्य चानबीन और विदिक कार्यवाही की जा रही है गिरफतार अभ्युक्तों के पास से दो अवैक देसी तमंचा दो जिंदा कार्तुस चार खोखा कार्तुस लूट के 30,000 रुपे वचोरी की मोटर साइकल अपाचे बरामत की गई जोतिपूर थाना चेता अंत्रगर सर अभी अभी एक मुटवेड हुए सर क्या है सर मामला कुछ दिनों पहले एक सीएसी केंद्र पे एक सीएसी संचालक नसे लूट की वार्दात न हुई थी उसमें कुछी दिन न पहले दो व्यक्ति उसमें घिरफतार हुए थे कुछी र इराबंदी नाकाबंदी जो है वो नकी गए थी एक बाइक पे दो लड़के सवार एसोजी टीम और अस्तानी अथाना की टीम है उन्होंने उसको रोकने की कोशिश न करने पर उन्होंने पुलीस के उपर फाइरिंग शुरू कर दी जवाबी कारवाई में पुलीस का द्व इस नव्यक्ति का नाम अभिशेक उर्फ नबंटी है और ये रहने वाला भर्याबाद थाना चेत्र का है इसके उपर कई सरय आपरादी के मामले दर्ज है और 25,000 रुपए का इनाम्या भी है